तो क्या बोलती पब्लिक, गेमिंग फ़ोन की भी लिस्ट चाहिए तो लेकर के आ चुका हूं आप लोगों के लिए टॉप गेमिंग फ़ोन की लिस्ट, जो कि आपको मार्च 2023 में देखने को मिलने वाली है। सो अगर आप भी एक बेस्ट गेमिंग फ़ोन बाय करने की सोच रहे हैं तो बिल्कुल सही वीडियो पे आए हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि मैं आप लोगों को बेस्ट गेमिंग फ़ोन के बारे में बताने वाला हूं जो कि मार्च के मंथ में आपको देखने को मिलने वाली है। सो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं सबसे पहली गेमिंग स्मार्टफोन की। तो आपको iQOO Neo 7 देखने को मिलने वाली है। इस स्मार्टफोन में 6.78 इंच की आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलेगी 120 हर्ट्ज स्क्रीन रिफ्रेश रेट के साथ MediaTek Dimensity 9000 plus की प्रोसेसर देखने को मिलने वाली है। गेमिंग एक्सपीरियंस तो दोस्तों इस स्मार्टफोन में आपको बहुत ही बेहतरीन देखने को मिल जाएगी और साथ ही साथ बहुत ही पावरफुल परफॉर्मेंस आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिलने वाली है। ट्वेल्व जीबी की रैम वेरियंट, two fifty six GB की स्टोरेज वेरियंट के साथ आपको ये स्मार्टफोन देखने को मिल जाएगी। और इस स्मार्टफोन में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगी, जिसमें 50 मेगापिक्सल की आपकी प्राइमरी सेंसर होने वाली है। फ्रंट में अगर दोस्तों बात कर लिया जाए तो 16 मेगापिक्सल की आपको सेल्फी व वीडियो कॉलिंग के लिए सेंसर देखने को मिल जाएगी। 5000 मिली एम्पियर की बैटरी आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेगी और साथ ही साथ 120 वॉट की फास्ट चार्जर भी आपको इस स्मार्टफोन के साथ देखने को मिलने वाली है। बात कर लेते हैं लॉन्च डेट की, तो मार्च के फर्स्ट वीक में इस स्मार्टफोन को लॉन्च कर दिया जाएगा। और प्राइस सेगमेंट की अगर दोस्तों बात कर लिया जाए तो 35,000 रुपीज के अंडर ही आपको ये स्मार्टफोन देखने को मिलने वाली है, जो कि गेमिंग एक्सपीरियंस आपकी बहुत ही बेहतरीन होने वाली है इस स्मार्टफोन में iQOO Neo 7 में। सो, दोस्तों बात कर लेते हैं अब सेकंड गेमिंग स्मार्टफोन की। तो आपको Nubia Red Magic 8 Pro देखने को मिलने वाली है। इस स्मार्टफोन में 6.78 इंच की आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलेगी 120 हर्ट्ज स्क्रीन रिफ्रेश रेट के साथ Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 की प्रोसेसर देखने को मिलेगी, जो कि आपको OnePlus 11 iQOO 11 में देखने को मिल रही है। तो परफॉर्मेंस आप लोगों को भी पता ही होगा कि कितनी बेहतरीन होने वाली है और गेमिंग एक्सपीरियंस इस स्मार्टफोन के साथ कितनी बेहतरीन होने वाली है। ट्वेल्व जीबी की रैम वेरिएंट, two fifty six GB की स्टोरेज वेरिएंट आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिल जाएगी और स्मार्टफोन आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ देखने को मिलने वाली है, जिसमें 50 मेगापिक्सल की आपकी प्राइमरी सेंसर होने वाली है। और फ्रंट की अगर बात कर लें तो 16 मेगापिक्सल की आपको सेल्फी व वीडियो कॉलिंग के लिए सेंसर देखने को मिल जाएगी। और साथ ही साथ इस स्मार्टफोन में आपको 6000 मिली एम्पियर की बड़ी बैटरी देखने को मिलेगी, जिसे चार्ज करने के लिए 80 वाट की फास्ट चार्जर आपको इन दी बॉक्स देखने को मिल जाएगी। लॉन्च डेट की अगर दोस्तों बात कर लिया जाए तो मार्च के सेकंड वीक में इस स्मार्टफोन को लॉन्च कर दिया जाएगा। और प्राइस सेगमेंट की अगर दोस्तों बात कर लिया जाए तो आपको 55,000 रुपीस के अंडर इस स्मार्टफोन की प्राइस होने वाली है। सो गेमिंग फोन के अलावा और कौन कौन से स्मार्टफोन मार्च के मंथ में आने वाली है, अगर आप भी जानना चाहते हैं तो आई बटन में मैंने वीडियो दे दिया है, आप इस वीडियो के बाद उस वीडियो को भी चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं नेक्स्ट गेमिंग स्मार्टफोन की। तो आपको Xiaomi 12S देखने को मिलने वाली है। ये कंफर्म नहीं है, सिर्फ रूमर्स में बनी हुई है कि आपको मार्च के मंथ में देखने को मिल सकती है। इस स्मार्टफोन में आपको 6.78 इंच की एमोलेड डिस्प्ले मिलेगी 120 हर्ट्ज स्क्रीन रिफ्रेश रेट के साथ Qualcomm Snapdragon 8 plus Gen 1 की आपको प्रोसेसर देखने को मिलने वाली है। बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिलने वाली है।
ट्वेल्व जीबी की रैम वेरिएंट, 512 जीबी की स्टोरेज वेरिएंट आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिल जाएगी। ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलने वाली है, जिसमें 50 मेगापिक्सल की आपकी प्राइमरी सेंसर होने वाली है और फ्रंट में 32 मेगापिक्सल की सेल्फी वो वीडियो कॉलिंग के लिए सेंसर देखने को मिल जाएगी। बैटरी की अगर दोस्तों बात कर लिया जाए तो 4820 मिली एम्पियर की आपको बैटरी देखने को मिलेगी, जिसे चार्ज करने के लिए 67 वाट की फास्ट चार्जर आपको इन दी बॉक्स देखने को मिल जाएगी। बात कर लेते हैं लॉन्च कब तक होने वाली है और किस प्राइस सेगमेंट पे लॉन्च होने वाली है। तो मार्च के लास्ट वीक में दोस्तों इस स्मार्टफोन को लॉन्च कर दिया जाएगा और इस स्मार्टफोन की प्राइस सेगमेंट की बात कर लिया जाए तो आपको अप्रोक्स 75,000 रुपीज देखने को मिलने वाली है। सो आगे के स्मार्टफोन को बताने से पहले दोस्तों चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। जब तक सब्सक्राइब नहीं कीजिएगा आगे के स्मार्टफोन मैं आप लोगों को नहीं बताने वाला हूं, तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, क्लिक कर बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे जरूर कर लीजिएगा। जितने लोग सब्सक्राइब कर लिए हैं उन लोगों का धन्यवाद, और जो सब्सक्राइब नहीं किए हैं आगे वीडियो देखिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। So guys next gaming phone जो होने वाली है आपको Vivo S16 देखने को मिल जाएगी, जिसमें आपको 6.78 इंच की AMOLED display मिलेगी 120 हर्ट्ज स्क्रीन रिफ्रेश रेट के साथ। Qualcomm Snapdragon 870 की आपको प्रोसेसर देखने को मिल जाएगी। गेमिंग एक्सपीरियंस तो दोस्तों बहुत ही बेहतरीन होने वाली है इस स्मार्टफोन में। ट्वेल्व जीबी की रैम वेरिएंट, 256 जीबी की स्टोरेज वेरिएंट आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिलने वाली है और 64 मेगापिक्सल की आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगी और फ्रंट में दोस्तों आपको 50 मेगापिक्सल की जो है सेल्फी वो वीडियो कॉलिंग के लिए सेंसर देखने को मिल जाएगी। 4600 मिली एम्पियर की आपको बैटरी देखने को मिलेगी, जिसे चार्ज करने के लिए 66 वाट की फास्ट चार्जर आपको इन दी बॉक्स देखने को मिलने वाली है। और लॉन्च डेट की अगर दोस्तों बात कर लिया जाए तो लास्ट वीक ऑफ मार्च इस स्मार्टफोन को भी लॉन्च कर दिया जाएगा। और प्राइस सेगमेंट की बात कर लिया जाए तो अप्रोक्स 35,000 रुपीज में आपको ये स्मार्टफोन देखने को मिलने वाली है। सो वीडियो आप लोगों को दोस्तों कैसी लग रही है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, और वीडियो पसंद आ रही हो, इन्फॉर्मेटिव लग रही हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि जितने भी अपकमिंग स्मार्टफोन्स की जो वीडियो होती है सबसे पहले मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवाता हूं। तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा इस तरह के लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए। सो दोस्तों नेक्स्ट स्मार्टफोन जो होने वाली है गेमिंग स्मार्टफोन आपको Oppo Reno 9 देखने को मिलने वाली है, जो कि 6.78 इंच की AMOLED display 120 hertz screen refresh rate के साथ आने वाली है और Qualcomm Snapdragon 778G की आपको इसमें प्रोसेसर देखने को मिल जाएगी। ट्वेल्व जीबी की रैम वेरिएंट देखने को मिलेगी, 256 जीबी की स्टोरेज वेरिएंट आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिलने वाली है। डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगी, जिसमें 64 मेगापिक्सल की आपकी प्राइमरी सेंसर होने वाली है और 32 मेगापिक्सल की सेल्फी व वीडियो कॉलिंग के लिए फ्रंट फेसिंग कैमरा आपको देखने को मिलने वाली है। पैंतालीस सौ मिली एम्पेयर की बैटरी के साथ इस स्मार्टफोन को लॉन्च किया जाएगा और इसे चार्ज करने के लिए 67 वाट की फास्ट चार्जर आपको इन दी बॉक्स दिया जाएगा। बात कर लेते हैं लॉन्च कब तक होने वाली है और किस प्राइस सेगमेंट पे होने वाली है। तो इस स्मार्टफोन को मार्च के फर्स्ट वीक में लॉन्च कर दिया जाएगा और प्राइस सेगमेंट की बात कर लिया जाए तो आपको 35,000 से लेकर के 40,000 के अराउंड इस स्मार्टफोन की प्राइस होने वाली है। सो Gaming smartphone के अलावा कौन-कौन से स्मार्टफोन आने वाली है, वीडियो अभी तक आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, जाकर के आप चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। सो दोस्तों बात कर लेते हैं सबसे आखिरी Gaming Smartphone की, तो आपको Xiaomi 13 Pro देखने को मिलने वाली है। इस स्मार्टफोन में आपको 6.73 इंच की OLED display मिलेगी 144 हर्ट्ज स्क्रीन रिफ्रेश रेट के साथ। Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 की आपको प्रोसेसर देखने को मिलने वाली है। मतलब गेमिंग एक्सपीरियंस बहुत ही बेहतरीन होने वाली है, पावरफुल परफॉर्मेंस भी आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिलने वाली है। ट्वेल्व जीबी की रैम वेरिएंट और साथ में फाइव हंड्रेड एंड ट्वेल्व जीबी की स्टोरेज वेरिएंट आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेगी। 50 मेगापिक्सल की आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलने वाली है और फ्रंट में 32 मेगापिक्सल की सेल्फी व वीडियो कॉलिंग के लिए सेंसर देखने को मिल जाएगी। Four eight two zero milli ampere की आपको बैटरी देखने को मिलने वाली है, जिसे चार्ज करने के लिए 120 वाट की फास्ट चार्जर देखने को मिलेगी। मतलब 15 मिनट में फोन आपकी फुल चार्ज हो जाने वाली है। बात कर लेते हैं लॉन्च डेट की, तो फरवरी के लास्ट वीक में या तो फिर मार्च के फर्स्ट वीक में इस स्मार्टफोन को लॉन्च कर दिया जाएगा। और प्राइस सेगमेंट की अगर दोस्तों बात कर लिया जाए तो आपको अप्रोक्स सिक्सटी फाइव थाउजेंड रुपीज इस स्मार्टफोन की हायर वेरिएंट की प्राइस देखने को मिलने वाली है। सो उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। तो वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आई, इंफॉर्मेटिव लगी, तो वीडियो को क्या करना है, वीडियो को लाइक कर देना है और इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे जरूर कर लेना है, ताकि हम जैसे वीडियो अपलोड करें नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आप इंफॉर्मेटिव वीडियो को मिस ना कर सके। चलिए दोस्तों आप लोग से मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।